Hello friends, मेरे चैनल Pyaar Ka Tadka में आप सभी का स्वागत है। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा और मेरे चैनल Pyaar Ka Tadka को सब्सक्राइब कीजिएगा। सब्सक्रिप्शन बिल्कुल फ्री है, बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा, इससे मेरा आने वाला हर वीडियो आपको तुरंत ही मिल जाएगा। तो आइए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। आज बनाएंगे दिवाली स्पेशल चकरी samosa. चकरी samosa बनाने के लिए पहले डो लगाएंगे। डो बनाने के लिए देखिए मैंने दो कप मैदा लिया है। हाफ टी स्पून अजवाइन को हाथ से मल के इसमें डालेंगे। हाथ से मल के डालने से अजवाइन का बहुत ही अच्छा फ्लेवर आ जाता है। टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें नमक डालेंगे, ऐसे बीच में जगह बना लेंगे। अब इसमें वन फोर्थ कप ये देखिए इस तरीके से पिघला हुआ देसी घी डालेंगे। देसी घी की जगह आप रिफाइंड ऑयल भी डाल सकते हैं। अब मैदा और घी को बहुत अच्छी तरह से मल लेंगे। बिल्कुल ज़रा सा भी मैदा बिना घी के नहीं रहना चाहिए। इस तरीके से एकदम अच्छे से मल लेंगे। ये देखिए मैदा और घी बिल्कुल अच्छी तरह से मिल गए हैं। इस तरीके से बाइंड होने चाहिए। अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसका एक मीडियम हार्ड डो बनाएंगे। अब मैदा को बस इकट्ठा ही करना है, ज़्यादा मलना नहीं है। ये देखिए अभी मैंने मैदा को ज़्यादा मला नहीं है, बस इकट्ठा ही किया है। अब इसको एक गीले कपड़े से ढक के पंद्रह बीस मिनट के लिए रेस्ट के लिए रख देंगे। इतनी देर में चकरी समोसों के लिए स्टफिंग तैयार करेंगे। स्टफिंग बनाने के लिए कोई पैन या कढ़ाई ले लीजिए। गैस को ऑन कर देंगे। एक टेबल स्पून ऑयल डाल देंगे, वन टीस्पून जीरा डाल देंगे, एक पिंच हींग डाल देंगे। जीरे को थोड़ा सा भुनने देंगे। ये देखिए जीरा का थोड़ा कलर चेंज हो गया है। अब इसमें एक टेबल स्पून दरदरा कुटा हुआ धनिया डाल देंगे, हाफ टी स्पून दरदरी कुटी हुई सौंफ डाल देंगे। बस ये देखिए हल्का सा ही इनको भूनना है। अब इसमें एक टेबल स्पून ग्रेट किया हुआ अदरक डाल देंगे।
दो बारीक चॉप की हुई हरी मिर्ची डाल देंगे। टेस्ट के अनुसार हरी मिर्ची कम ज़्यादा की जा सकती है। ये देखिए, चार उबले हुए आलू को मैंने इस तरह फोड़ लिया है, ये इसमें डाल देंगे। आलू को थोड़ा बारीक ही फोड़ेंगे। दो टेबलस्पून बारीक कटे हुए काजू डाल देंगे। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप ना चाहें तो ना डालें। वन टीस्पून अनारदाना पाउडर डालेंगे। वन टीस्पून चाट मसाला डाल देंगे। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालेंगे। हाफ टी स्पून गरम मसाला डाल देंगे। हाफ टी स्पून लाल मिर्ची पाउडर डालेंगे। एक टेबल स्पून नींबू का जूस डाल देंगे। नींबू का जूस नहीं डालना चाहें तो इसकी जगह अमचूर पाउडर डाल सकते हैं। वन फोर टी स्पून हल्दी पाउडर डाल देंगे और थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे। सबको अच्छी तरह से मिला लेंगे। ये देखिए, स्टफिंग बनके तैयार है। गैस को बंद कर देंगे और मैदा के रेस्ट ख़त्म होने का वेट करेंगे। स्टफिंग भी ठंडी हो गई है और डो का रेस्ट भी हो गया है। अब डो को चेक करेंगे। हाथ को थोड़ा सा घी लगा लेंगे। डो को वर्किंग काउंटर पे रख लेंगे। अब इसको अच्छी तरह से मल लेंगे। ये देखिए, डो की कंसिस्टेंसी ना ये बहुत हार्ड है और ना ही बिल्कुल नरम है। ऐसा ही हमें डो लगाना है। अब इसके पेड़े कट कर लेंगे। एक पेड़ा ले लेंगे, बाकी को गीले कपड़े से ढक के रख देंगे। अब इससे चकरी samosa तैयार करेंगे। सूखे मैदा से इसको डस्ट कर लेंगे और पूड़ी जैसा इसको बेल लेंगे। ये देखिए, ये मेरे पास कुकी कटर है। हम इससे पूड़ी को कट करेंगे। इससे हमारे सारे चकरी समोसे एक साइज़ के बनेंगे। कुकी कटर नहीं है तो आप कोई भी ढक्कन ले सकते हैं, वरना तो अंदाजे से इसको ऐसे भी बनाया जा सकता है। अब इसको हल्का सा बेल लेंगे। मैदा क्योंकि एकदम श्रिंक हो जाती है जैसे ही उठाते हैं। ये देखिए, इतना पतला ही इसको बेलना है। अब इसमें थोड़ी सी स्टफिंग रखेंगे। साइड पे थोड़ा पानी लगा लेंगे जिससे कि मैदा अच्छे से चिपक जाएगी। ये देखिए, इस तरीके से जैसे गुजिया बनाते हैं। हाथ में थोड़ा सूखा मैदा लेके किनारों को ये देखिए बहुत अच्छी तरह से दबाते हुए थोड़ा पतला कर लेंगे।
इधर से हल्का सा प्रेस करेंगे, दोनों किनारों पे पानी लगा लेंगे और इस तरीके से इनको चिपका देंगे। अच्छे से सील करना है कि बिल्कुल खुले नहीं जब हम इसको तलेंगे। ये देखिए बिल्कुल अच्छी तरह से सील हो गया है। अब एक सीज़र लेंगे, इसको देखिए इस तरीके से सीधा नहीं कट करना है, जहाँ पे हमने स्टफिंग की है उससे दूर दूर में ही इसको इस तरीके से कट लगा देंगे। ये देखिए हमारा बढ़िया सा चकरी samosa बनके तैयार है। इसी तरह सभी चकरी समोसे तैयार कर लेंगे। ये देखिए सभी चकरी समोसे स्टफ्ड हो गए हैं। बनाने में बहुत ही आसान है और देखने में कितने खूबसूरत लग रहे हैं। बस आपको यही ध्यान रखना है कि स्टफिंग के इधर इधर में ही कट करना है। अब इनको फ्राई करेंगे। चकरी समोसे को फ्राई करने के लिए कढ़ाई में ऑयल गरम करने के लिए रख दीजिए। छोटा सा मैदा का पीस डाल के देख लेंगे। ये देखिए एकदम से इसमें बबल्स आ रहे हैं, ऑयल अच्छे से गर्म हो गया है। समोसे फ्राई करने के लिए ऑयल बहुत ज़्यादा तेज़ गर्म भी नहीं करना होता है। अब देखिए एक सख्त अपने चकरी समोसे को लेंगे, एक बार ही इसको फिर से इस तरीके से सील करते हुए डालेंगे। ऐसा करने से एक तो हमारे ये देखिए जो हमने कटिंग की है और अच्छे से स्प्रेड हो गई। अब इसको ऑयल में डाल देंगे। गैस की फ्लेम को बिल्कुल स्लो कर देंगे, हल्के से इनको हिला देंगे। एकदम जल्दी से इनको टर्न नहीं करेंगे क्योंकि थोड़ी देर में जो इसकी किनारे वाली कटिंग है वो हार्ड हो जाएगी, तभी हम समोसों को टर्न करेंगे। अब धीरे से इनको टर्न कर देंगे। इसी तरह साइड बदलते हुए समोसों को लाइट गोल्डन कलर का फ्राई करेंगे। ये देखिए चकरी samosa एकदम गोल्डन कलर का हो गया है। अब इनको निकाल देंगे। ये देखिए बहुत ही खूबसूरत हमारे चकरी समोसे बने हैं। इसी तरह सभी समोसे फ्राई कर लेंगे। दूसरा बैच डालने से पहले गैस को बंद कर दीजिए क्योंकि जब तक हम समोसे निकालते हैं ऑयल ज़्यादा गर्म हो जाता है, तो समोसे हमें ज़्यादा गर्म ऑयल में नहीं डालने होते हैं। तो जब डाल देंगे हम समोसे उसके बाद दोबारा गैस ऑन कर दीजिए।
ये देखिए सभी चक्री समोसे फ्राई हो गए हैं। बहुत ही अच्छे हमारे खस्ता चक्री समोसे बने हैं। लीजिए बनके तैयार हैं बहुत ही खूबसूरत और टेस्टी चक्री समोसे। इस दिवाली इनको ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अपने अनुभव कमेंट करके शेयर कीजिएगा। इनको प्यार से बनाइए, प्यार से खिलाइए।
अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो इसको लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा और मेरे चैनल प्यार का तड़का को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you, bye bye, नमस्ते।